वो दिन आपको दिखाएगा जिन दिनों में आप आससों को देखेंगे, खुसियों को देखेंगे, आनन्द को अपने दीवन में देखेंगे, भरपूरी को जीवन में देखेंगे. कि आप अपने लोगों को खुदा कभी भी समस्याओं में नहीं छोड़ते हैं, आप उनकी सिच्वेशन्स को बदलते हैं, आप उनके हालातों को बदलते परमिशर हमारे चैनल हिंदी बाइबल मेसेज और प्रेयर सेंटर को सब्सक्राइब करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे, धन्यवाद दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं आज सुभे की प्रात्ना में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि हो सकता है आप अपने जीवन में स्ट्रगल कर रहे हो, बहुत सारी समस्याओं, परिशानियां, दुख, बिमारियां जीवन में हो, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा हो, लगता हो कि ये समस्याओं कभी समापत ही नहीं होंगी जीवन से, लगता हो कि कब मैं इन से बाहर निकलूँगा, निकलूँगा भी की नहीं निकलूँगा, लगता है कि मानो मरना ही बहतर है, इन सब समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए मरना ही बहतर है, विचारों को अपने मन में ना आने दें, क्यों? क्योंकि परमेश्व के पास आपके लिए यूजना है, और परमेश्व निश्च आपकी सुधी लेंगे, परमेश्व आपको ऐसे ही समश्याओं में नहीं रहने देंगे, परमेश्व आपको ऐसे ही स्ट्रगल में नहीं रहने परमेशुन आपको इस परस्तित से सीगर बहर निकालेंगे वो आपकी सुधी लेंगे जैसे हम लोग देखते हैं उत्पतिक किताब उसका आटा ध्याई में जब परमेशुन ने जल पर ले किया और नुह और उसका परिवार और जानवर एक जहाज में थे तो जब जल पर ले है और जब बाहर देख रहा है तो पानी ही पानी ही नू को भी लगता होगा कि ये समश्या अब कभी भी समाप्त नहीं हो पाएगी ये पानी अब कभी भी घट नहीं पाएगा मैं कभी अब भूमी को नहीं देख पाऊंगा नू के मन में ये सवाल चल रहे होंगे कि क्या फ फिर से धर्ती को देख पाऊंगा, क्या मैं अपना जीवन फिर से यापन कर पाऊंगा, कि मैं भी अन्य लोगों की तरहे नस्ट हो जाऊंगा, समाप्त हो जाऊंगा, क्या फिर से कोई उमीद है, और नू सोच रहा होगा, कि साइद मैं कितने सालों तक ऐसे ही जहाज में रहूंगा, क्या मैं कभी उस धर्ती पर उतर पाऊंगा, क्या मैं फिर से अपने जीवन को एक नए तरीके से सुरुवात कर पाऊंगा, अनेक परकार की सवाल, विचार उसके मन में होंगे, ये पानी कब घटेगा, ये समश्या कब दूर होगी, कब परमेशोर सब कुस ठीक करेगा, अनेक परकार की बातें उसके मन में होंगी, लेकिन परमेशो का वचन कहाता है उतपत्त किताब उसका आठ ध्याय एक पद जहां पर कुछ इस परकार से लिखा है दोस्तों यहां पर परमेशो का वचन कहाता है कि परमेशो ने नुह की सुधी ली इसी प्रकार से परमेश्यों आपकी भी सुदी लेगा चाहिए आप उन समश्याओं में संगर्स में हैं कटिन समय से होकर गुजर रहे हैं लेकिन परमेश्यों आपको हमेशा वही नहीं रहने देगा परमेश्यों आपकी सुदी लेगा जिस परकार से परमेशन ने नू को हमेशा जहाद में नहीं रहने दिया हमेशा वो पानी में तैरता नहीं रहा हमेशा उस समश्या में बना नहीं रहा परमेशन ने उसकी सुदी ली परमेशन आपकी भी सुदी लेगा परमेश्यों ने हवा चलाई और पानी दीरे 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 घटा चला गया और उन्हें जमीन मिल गई, भूमी मिल गई, विशब भूमी पर उत्रे और एक नई दुनिया फिर से सुरू हुई, एक नया जन जीवन फिर से सुरू हुआ, दोस्तों इसी परकार से प्रवो आपके जीवन में करेगा, यदि आपने विश्वास बनाए रखा, यदि आप विश्वास में बने रहे, यदि आपने हिम्मत नहीं हारी, यदि आप निरास नहीं हुए, यदि आप भी प्रीच समय में परमेश्यों पर भरोसा रखते रहे, तो निश्य परमेश्यों आपकी सुध लेने वाला परमेश्र है, वो और नहीं चाहता कि उसके लोग हमेशा उस दुख में रहें, उस परिशानी में रहें, जब इसराइली लोग मिसर में थे, वो बहुत दुखों में थे, संकट में थे, परिशानियों में थे, लेकिन परमेश्र ने उन्हें हमेशा वहाँ नहीं परमेश्वर ने उन्हें बाहर निकाला और दूद मधुद जिस देश में बहती हैं कनान देश में वहां ले करके गया, आज सुभे में मैं आपको उटसाइद करूँगा, परमेश्वर आपको उस दुख के समय से, उस परिशानी के समय से बाहर निकालेगा और आसिसों के में देखेंगे, आसिसों को देखेंगे, ऐसा परमेश्वर आपके जीवन में करेगा, लेकिन ये कब होगा, जब इस समय इस विपरिद समय में आप भरोसा रखेंगे, इस विपरिद समय में आप निरास नहीं होंगे, बलकि आप परमेश्वर में और मजबूत होंगे, आपके जीवन में आने वाला है आनंद का समय आने वाला है परमेश्वर आपकी सुधी लेने वाला है धीरज रखें विश्वास रखें तो प्रवब आपको इस वचन के द्वारा बहुत आइट साहसी दे आमें आप सब को जैमसी की परमेश्व का धनिवाद हो आज की सुन्दर सुभा के लिए और मैं आशा करती हूँ आप खुश है आनंदित है प्रभु में मगन है आईए मिलकर हम प्रात्न करें धनिवाद करते हैं सामर्ति पिता हम आपका आदर और समान करते हैं क्योंकि आप इसके योगे हैं आप भले पिता हैं और हम सब की प्रात्नों को सुनकर उसका उत्तर हमेशा देते हैं येशु आप बहुत अच्छे हैं हम आपका धनिवाद करते हैं आपने हमसे प्यार किया है आपका ये प्यार परमेशर प्रभू हमें आगे बढ़ने की सामर्थ देता है धनिवाद परमेशर ये प्रेम प्रभू कभी भी हमें अकेला महसूस नहीं होने देता ये प्रेम प्रभू हमें कभी भी गिरने नहीं देता क्योंकि ऐसा प्यार प्रभु तुने हम से किया है प्रमिश्वर जो हमें सामर्थ और बल देता है धनिवाद देते हैं प्रभु आज के इस नए दिन के लिए प्रभु आपने रात भर संभाला सुरक्षित रखा और आज का नए दिन हम सब भाई बेहनों के जीवन में आपने जोडा है यह नया दिन प्रभु तेरे अनुग्रया और तेरी दया से हमने देखा हम चाहते हैं इस दिन में परमिश्वर हम आपकी इच्छा को चाते हैं प्रभू हम सब के जीवनों में आपकी इच्छा हमारे जीवनों में पूरी हो क्यों कि आप जानते हैं हमारे past, present and future को प्रभू क्या होने वाला है कैसे क्या होगा वो सब आपको पता है इसलिए प्रभू हम सब कुछ आपके ऊपर सौंपते हैं और कहते परमिश्वर कि आप आज के दिन में परमिश्वर अपनी योजना के तहत अपनी इच्छा के तहत हम सब के लाइफ में कारे करें हर प्रकार की negative बातों को येश्यू के नाम से कैंसल करते हैं डाइवर्ट करने वाली बातों को दूर करते ये शुके नाम से इसी वक्त पर मिश्चदु अ दुष्ट के हर एक बंधनों को हम दूर करतें ये शुके नाम से धन्यवाद करते हैं आपकी उपस्तिती के लिए जो हम सब के साथ में हैं प्रभु आज के दिन के लिए ग्यान बुद्धी समझ को मांगते हैं चाहते हैं प्रभु कि आप हमें गाइट करें हमारी अगवाई करें जो कोई भी कार ये प्रभु आज के दिन में होने हैं हम सब क प्रभु जब अपने वचन के लिए प्रभु जब आपने अपने हालातों को बदलते परमिशर जिस प्रकार प्रभु जब नुह के सामने प्रभू जब बहुत सारा पानी था और उसे लग रहा था कि शायद अब भूमी नजर नहीं आएगी परन्तु पिता तुने उनकी सुधी ली प्रभू और तुने उनके लिए प्रभू पवन को बहाई और परमेशा पूरा जल घड़ गया और वो भूमी को उन्होंने देखा प्रभू वो आशा वो उमीद को तुने पूरा किया आज बहुत से लोग प्रभू इस समय प्रात्नम हैं और प्रभू अपनी उमीद को तुछ पर लगाए है प्रभू जब उन्हें कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है जब पिता परमेशा हर तरफ से वो परिशानियों से हर तरफ से रुकावटे हर तरफ से बादाये है करजे में है और बहुत सी विरोधियों से गिरे परमेशा पिता प्रभू ऐसे समय में दूआ करती हूं और प्रभू घोषना करती हूं तेरे लोगों के रास्ते खुल जाएं एशु के नाम से उनकी असफलताएं दूर हो जा पिता इनके लिए प्रभू अंदिकार में भी रास्ते खुलने पाए परमिश्व पिता इन्हें नुह के तरह इन्हें नजर आ रहे हैं कि हर तरफ समस्या हैं परिशानियों हैं परिशानियों से निकलना असंभव लग रहा है परंतु असंभव कारिया आपके लिए संभव है परमिश्वर मेरे खुदावन येश्यू के नाम से इसी वक्त सारे करजे चले जाएं प्रभू येश्यू के नाम से दुष्टात्माउं से बहार और छुटकारा इने मिलने पाए पिता दुष्टात्माओं को हम आग्या देते हैं, इनके जीवन से चले जाओ, हर प्रकार की बाधाओं को कहते हैं, जाओ ये शुके नाम से, हर प्रकार के डिस्टेबिंस इनके परिवार से, जाओ ये शुके नाम से, कलेश, लड़ाई, जगड़े, जाओ ये शुके नाम से, हम आ जिनके प्रभु मिसंडेस्टेंडिंग आ गई है रोंग रिलेशन्शिप के कारण प्रभु जी बहुत जादा कॉमुनिकेशन गाप बढ़ रहा है रिष्टे टूट रहे उन रिष्टों को प्रभु उन पर आपके मेल मिलाब को चाहते प्रभु आपके वाइदों को प्रभ प्रभु एश्यू के नाम से अच्छे घर की घोशना करते प्रभु जी प्यारे कुदा धन्यवाद इनके हाथ के कामों पर आशीज दीजिए इनकी योजनाओं को सफल कीजिए प्रभु जी तैंक यू फादर इसी वक्त वो सारी योजनाएं वो सारी प्लान्स प्रभु ए त्वज़तार हर दिन प्रभू घर के आगे हैं, दूआ करते हैं, इसी वक्त अपने महिमा मैधन से उनके लिए प्रबंद करें, येश्यु के नाम से प्रबंद होने लगे, येश्यु के नाम से, ठ deposit, धन्यवाद करते पिता, प्यारे प्रभू मैं दूआ करती हूं, प्रभु बहुत अद्भुत आपने उनके लिए उसी प्रकार अपने लोगों के लिए भी आप अद्भुत कारिय करें मेरे खुदावन धन्यवाद करते हैं उनकी सोच समझ कल्प ना उसे परें उनके परिवार के लिए उनके बच्चों के लिए उनके जॉब के चेतर में बि रहा है, marriage नहीं हो पारी है, एशु के नाम से अच्छे जीवन साथी की घोशना उनके लिए करते हैं, परमिशु पिता, thank you father, प्रभु जो बहुत जादा डर रहे हैं, प्रभु जी, एशु के नाम से डरावने विचार, हर एक डर इनके जीवन से चला जाए, प्रभु हर एक अच्छे नाम से इसी वक्त हम दूर करते हैं, प्रभु जो आपके लोग इस समय पड़े है, पिछ़ौने में है, प्रभु जी, हास्पिटल और वेंटिलिटर आइसिऊ में हैं, बहुत सीरिस है, येशु के नाम से हम उनके लिए जीवन को मांगते हैं, येशु के नाम से प्रभु येश्यू के नाम से हर एक रोग हम आग्या देते हैं छोटे बच्चों को छोड़कर नौजवानों को छोड़कर बुजर्गों को छोड़कर हर एक बीमारी निकल कर चली जाए हम आग्या देते हैं अंदरूनी अंगों को हम आग्या देते हैं प्रॉपर काम करें य येश्यू के नाम से धन्यवाद धन्यवाद करतें तेरा वचन कहता है कि प्रबुयेश्यू के कोड़े खाने से तुम चंगिये हो गए मैं धन्यवाद करते हैं ये जई दिन में प्रबो इनके कामों को सफल करे जहां कहीं है जाये दुरगटनाओं से इनकी सुरक्षा करें इनके चारो और प्रबो आप किसी सहर पना है परमेश्वर आप इनके ढाल इनके मजबूत किला है परमेश्वर हम आपका धनिवाद करते हैं प्रबो हर एक स्कैम से हर एक फ्रॉड से हर प्रकार के धोके से परमिशर आप इने बचाए प्रबू यदि किसी ने प्रभू इनका गलत फाइदा उठाए प्रभू तो प्रभू इसकी भरपाइए आप करे परमिश्व पिता आप सहायता करें, मदद करें, उन्हें उचा उठाएं, उन्हें स्टैन दें प्रभू हर एक जन प्रभू आत्मा में स्ट्रोंग होने पाए पिता, धनिवाद आपने हरे की प्रात्मा सुनी, उत्तरहां आमीन में दिया, जिन्होंने बोया है उन्हें फल्वंद करें, प्रभू हर प्रकार की financial problem तुम दूर होने पाए, इनकी कमाई पर बरकत दें, यह जो कारे करते हैं, उस पर बरकत आशीज दे प्रभू, पिता जितने लोग सेवकारिया में हमारे साथ शामिल होते हैं, उन्हें आशीज दें, और आपके लोग बढ़ें आपके कारियों के लिए प्रभू, आपके